हेलो दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे राजमा और वो भी बिना प्याज, लहसुन और बिना टमाटर के बनाएँगे, जैसा कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। और अभी चल रहा है नवरात्र तो नवरात्र में हम लोग बिना प्याज लहसुन का सब्जी खाते हैं तो इसलिए इस राजमा को मैंने बिना प्याज लहसुन के ही बनाया है और टमाटर भी नहीं डाला है, क्योंकि टमाटर भी अभी बहुत ज़्यादा महँगे हैं तो इसलिए मैंने टमाटर भी स्किप कर दिया है। राजमा को मैंने रात भर पानी में भिगोया था, पूरी तरह से भीग जाने के बाद जितना राजमा था उसका डबल मैंने यहाँ पे पानी डाल दिया है। एक सीटी आने के बाद गैस का फ्लेम हम लोग स्लो कर देंगे और आधे घंटे तक हम लोग इसे स्लो फ्लेम में पकाएँगे। कुकर के अपने आप खुलने के बाद ही हम लोग ढक्कन खोलेंगे, मतलब कुकर का ढक्कन खोलेंगे। यहाँ पर वन टेबल स्पून यहाँ पे हम लोग जो है वाइट ऑयल गर्म करेंगे, उसमें थोड़ा सा जीरा और दो तेज़पत्ते को मैंने डाल करके तेल में हल्का सा कलर चेंज होने तक हम लोग इसे भून लेंगे। अब यहाँ पे डाल देते हैं थोड़ी सी हल्दी का पाउडर और पानी डाल देते हैं दो चम्मच। दोस्तों, आप लोगों को यदि ये रेसिपी पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। डालेंगे यहाँ पे मिर्ची का पाउडर, धनिया का पाउडर डाल देते हैं वन टीस्पून करके सभी को मैंने डाला है और डाल करके अच्छी तरीके से मसाले को भूनेंगे। आप लोग यदि प्याज लहसुन खाते होंगे तो प्या, पहले प्याज को भून लीजिएगा, उसके बाद मसालों को डालिएगा। क्योंकि मैं नवरात्र में बना रही हूँ इसलिए मैंने प्याज लहसुन और अदरक भी स्किप किया है और थोड़ा सा पानी मैंने फिर से डाल दिया है जिससे कि मसाले जो है अच्छी तरीके से भुना जा सके और मसाले जले नहीं। यहाँ पे मैं डाल दूँगी टोमेटो सॉस वन टेबल स्पून भर के टोमेटो सॉस मैंने डाल दिया है। आपको यदि टोमेटो सॉस से कोई दिक्कत आ रही हो तो आप दही डाल सकते हैं। यहाँ पर दही से भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये डाल देंगे अब हम लोग छोले मसाले। छोले मसाले आपके पास नहीं हो तो पाव भाजी मसाला या सांभर मसाला, कुछ भी ऐसा मसाला हो तो आप यहाँ पे वन टेबल स्पून डाल दीजिएगा, उससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और मसाले को अच्छी तरीके से अब हम लोग स्लो टू मीडियम फ्लेम में भूनेंगे। नमक भी डाल देते हैं और नमक डाल के भी अब हम लोग इस मसाले को भूनेंगे। आप लोग यदि काली मिर्च खाते होंगे तो काली मिर्च भी यहाँ पे डाल सकते हैं, क्योंकि तीखा मुझे नहीं बनाना है तो इसलिए मैं काली मिर्च और यूज़ नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मैंने यहाँ पे मिर्ची का पाउडर पहले ही डाल दिया है।
और पहले ही मैंने कहा है कि बहुत ही बेसिक मसाले से मैं बना रही हूँ, विशेषकर ये मतलब जिन लोगों को खाना बनाने नहीं आता है उन लोगों के लिए है। और आप लोग देख ही पा रहे हैं कि राजमा जो है पक चुका है और राजमा का आधा पार्ट जो है हम लोग इस तरीके से मसाले में डालेंगे और करछुल का पिछला वाला हिस्सा से हम लोग इस तरीके से इसे मैश करेंगे, जिससे कि आधा राजमा जो है मसाले के रूप में कन्वर्ट हो जाए। और इस तरीके से आप लोग बना के देखिएगा, बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। और थिकनेस आपके ऊपर है। आधे राजमा को मैंने वैसे ही साबुत ही डाल दिया है और पानी के साथ ही डाल दिया है, जैसे कि आपने देखा है। एक्स्ट्रा पानी और मैं यूज़ नहीं करूँगी। और ये राजमा जो है मैं चावल के साथ सर्व करी थी और बहुत ही टेस्टी लगा था सबको घर में। और या आप चाहे तो कढ़ाई में भी इसे पका सकते हैं ढक के। मैंने जो है कुकर में डाल दिया है ताकि एक सीटी लगा देने से इसका कलर बहुत अच्छा आ जाता है और तेल जो है ऊपर भस के आ जाता है। तो अब एक सीटी लगाने के बाद कुकर का जो प्रेशर है अपने आप रिलीज़ होने के बाद मैं ढक्कन खोलूँगी। और देखिए ढक्कन खोलने के बाद कितना मतलब देख के ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है, इतना अच्छा राजमा तैयार हुआ है। और इसे मैं चावल के साथ सर्व करूँगी। थिकनेस आपके ऊपर है कि आप कितना मतलब चावल के साथ पसंद करते हैं या रोटी के साथ, तो आप अपने अनुसार इसका थिकनेस रख सकते हैं। रेसिपी अगर पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।